तर हाय नमस्कार मित्रांनो, मी सौरभ तुमच्या Edu Gatha स्वागत करतो। हेलो दोस्तों, मैं सौरभ आपका Edu Gatha में स्वागत करता हूँ। आज का वीडियो इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाला है और मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये वीडियो अपने पेरेंट्स के साथ जरूर देखना या फिर इस वीडियो को उन तक जरूर पहुंचाना और साथ ही साथ अपने क्लासमेट्स और अपने फ्रेंड्स तक भी जरूर पहुंचाना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटा सा डिस्क्लेमर, इस वीडियो में ना ही मैंने किसी इंजीनियरिंग कॉलेज के बारे में बुरा बोला है या फिर किसी एंट्रेंस एग्जाम के बारे में बुरा बोला है। जो कुछ भी शेयर करूंगा सारे के सारे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस रहने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आपने देखा है टाइटल में, थंबनेल में, Why MHT CET is better option than JEE for maharashtra students। मतलब महाराष्ट्र में जो स्टूडेंट्स रहते हैं, महाराष्ट्र के जो स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए MHT-CET क्यों बेटर ऑप्शन है, क्यों बेटर ऑप्शन है देन JEE। और इसका आंसर देने के लिए मैंने बहुत सारे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस को कलेक्ट किया है, बहुत सारे बच्चों का लाइफस्टाइल मैंने देखा है, उसके बाद ही मैं कंक्लूजन आपको दे रहा हूँ। और ये मेरा पर्सपेक्टिव है, माय ओपिनियन है, ठीक है, इसमें जज मत करना। तो देखिए, जैसे आपकी टेंथ क्लास की बोर्ड एग्जाम खत्म हो जाती है, आपको और आपके पेरेंट्स को पता चलता है अबाउट आई आई टीज। जैसे आपको आई आई टी के बारे में पता चलता है, आपको एग्जामिनेशन के बारे में पता चलता है, मेंस देना पड़ता है, एडवांस देना पड़ता है। अब जब एग्जाम्स के बारे में पता चलता है तो आप सर्च करना स्टार्ट करते हो ऐसे इंस्टीट्यूट्स जहाँ पे इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन होती है। जब आप सर्च करना स्टार्ट करोगे तब आपको बड़े-बड़े नाम आएंगे प्लेसेस के। फॉर एग्जांपल कोटा याद आ जाएगा, मतलब कोटा आने वाला है सर्च करते करते, हैदराबाद आने वाला है। अभी फिलहाल सारे स्टेट में बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स आ रहे हैं। तो फॉर एग्जांपल बात करते हैं तो महाराष्ट्र में भी बहुत बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं जो प्रिपरेशन कर, मतलब बच्चों से प्रिपरेशन करवाते हैं। अब इंस्टीट्यूट्स पता चल गए, अब उनमें से कुछ इंस्टीट्यूट में आपका एडमिशन हो जाएगा, आपको एनरोल कर देंगे, एक बड़ी सी अमाउंट फी पर पे करके आपका एडमिशन वहां पे कर देंगे दो साल के लिए। अब दो साल के लिए एडमिशन तो कर दिया है, तो on an average according to data 200 to 600 students per batch में होते हैं हर साल इंस्टीट्यूट्स में। कुछ बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं जहाँ पे 600 स्टूडेंट्स पढ़ते हैं एक साथ एक बैच में। जो कुछ छोटे इंस्टीट्यूट्स हैं वहां पे अराउंड 200 स्टूडेंट्स पढ़ते हैं एक साथ एक बैच में। अब अगर बात करते हैं 600 स्टूडेंट्स की, तो उन 600 स्टूडेंट्स में से पहले 50 to max to max 80 students जो होते हैं उनको बढ़िया से कॉलेज मिल जाता है, including I I T, N I T, triple I Ts, government colleges and some top private colleges. But बाकी के जो बचे 520 स्टूडेंट्स हैं वो लेफ्ट आउट हो जाते हैं। और अगर बात करूं महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स की, जब वो बाहर जाके पढ़ते हैं या फिर महाराष्ट्र में ही पढ़ रहे हैं बट JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बट दो साल के बाद जब वो लेफ्ट आउट हो जाएंगे तो उनके पास ऑप्शन नहीं रहने वाला है। क्यों नहीं रहने वाला है मैं बताता हूं। जब आप प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अराउंड दिसंबर में आपको आपका प्रिपरेशन रोकना पड़ेगा, क्योंकि आपको बोर्ड एग्जाम्स की प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। दो महीने बोर्ड एग्जाम्स की प्रिपरेशन करोगे, बोर्ड एग्जाम दे दोगे फरवरी मार्च में। जैसे ही मार्च में प्रिपरेशन खत्म हो जाएगी, आपकी JEE की एग्जाम आने वाली है in the month of April.
JEE के एग्जाम दोगे उसमें भी स्कोर अच्छा नहीं आने वाला है बहुत सारे स्टूडेंट्स का, मैं सबका नहीं बोल रहा हूँ, मैक्सिमम स्टूडेंट्स का। क्यों? क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो 520 लेफ्ट आउट स्टूडेंट्स हैं जिनकी प्रिपरेशन बढ़िया लेवल से हो नहीं गई है। अब प्रिपरेशन नहीं हुए तो मार्क्स कैसे अच्छे आने वाले? ठीक है, बोर्ड एग्जाम्स हो गए, JEE मेंस हो गया। जब JEE मेंस में कम मार्क्स आते तो उनके पास कुछ बचते हैं ऑप्शन। सबसे पहला ऑप्शन आता है कि कुछ प्राइवेट कॉलेजेस, जो टॉप प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनके एंट्रेंस एग्जाम दे। एंड सेकंड ऑप्शन बचता है कि हम जिस स्टेट में है, that is in Maharashtra, Maharashtra की जो एंट्रेंस एग्जाम है that is MHT-CET, उसकी प्रिपरेशन स्टार्ट करें। तो सबसे पहले तो वो प्राइवेट कॉलेजेस के एंट्रेंस एग्जाम भी दे देंगे, उसके बाद पैरेलली 2 से 3 महीने तक MHT-CET की प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर देंगे। 2 से 3 महीने की प्रिपरेशन होती है, in the month of May या फिर जून में आपकी MHT-CET भी एग्जाम भी होने वाली होती है। अब 2 से 3 महीना आपको कम पड़ जाता है, क्यों? क्योंकि MHT-CET वैसा देखा जाए तो easier than JEE, but MHT-CET का सिलेबस अगर इजी भी है, डिफिकल्टी लेवल थोड़ी सी कम भी है, तब भी उस एग्जाम में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस लगती है आपको। वो प्रैक्टिस आप 2 से 3 महीने में नहीं दे पाते, इसीलिए MHT-CET का भी रिजल्ट उतना बढ़िया नहीं आता है। अब कंक्लूजन देखो, ना ही JEE का रिजल्ट बढ़िया आया, ना ही MHT-CET का रिजल्ट बढ़िया आया, और आपको इस वजह से अच्छे कॉलेजेस ना ही महाराष्ट्र में मिल रहे हैं, ना ही इंडिया में मिल रहे हैं। अगर यही 2 साल, मतलब 2 महीने जो आपने MHT-CET किया है, यही 2 महीने के वजह अगर आप 2 साल MHT-CET की प्रिपरेशन करते तो आपको कम से कम महाराष्ट्र के top engineering colleges including government colleges पक्के हो जाते। आप डिजर्व करते हो बढ़िया कॉलेज, बट आपको नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? एक गलती कर बैठते हो कि सब JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं इसलिए हमें भी JEE की प्रिपरेशन करना है। प्रिपरेशन करने से पहले मैं स्टूडेंट्स को रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप अपने पेरेंट्स के साथ बैठिए, एक बार सिलेबस देखिए, उनके साथ बात कीजिए, मेरे से होने वाला है क्या ये? नहीं होगा तो मैं CET करूंगा। अगर मुझे इंजीनियरिंग करना है बढ़िया कॉलेज से, मैं तो CET करूंगा। CET का डिफिकल्टी लेवल थोड़ा सा कम है, बट 2 साल जब मैं प्रैक्टिस करूंगा, रिगरस प्रैक्टिस, तो मुझे स्कोर भी अच्छा आएगा और स्कोर अच्छा आने के बाद कॉलेज अच्छा मिलने वाला है। और जब कॉलेज बढ़िया मिलेगा ना आपको, तो जॉब अपॉर्चुनिटीज बढ़िया मिलेंगी, प्लेसमेंट्स बढ़िया होगी। और जो लेफ्ट आउट स्टूडेंट्स जिनका JEE में भी अच्छा नहीं हुआ है, जिनका MHT-CET में भी नहीं अच्छा हुआ है, उनको नॉर्मल प्राइवेट कॉलेजेस में एंड अप करना पड़ता है उनका इंजीनियरिंग, जहाँ पे ना ही प्लेसमेंट्स अच्छी होती है, ना ही जॉब अपॉर्चुनिटीज, ना ही फैकल्टीज अच्छा पढ़ाते। तो पूरा फ्यूचर उनका डेंजर में आ चुका है अब। तो ये आगे का जो फ्यूचर है ये डेंजर में अगर आपको लगता है नहीं आना चाहिए, इसीलिए अभी 11th में एंटर करने से पहले सोच समझ के एंटर कीजिएगा।
पेरेंट्स अपने स्टूडेंट्स के साथ, अपने बच्चों के साथ एक बार बैठ के डिस्कस करना है इस बारे में। कुछ स्टूडेंट्स होते हैं हालांकि जो JEE भी अच्छा कर लेते हैं, जो CET भी अच्छा कर लेते हैं, बट अगर मैं बात करूं सारे बच्चे तो ऐसे नहीं होते। मैं अगर बात कर रहा हूं उन लेफ्ट आउट स्टूडेंट्स की जो मैक्सिमम अमाउंट में है, वो मिनिमम अमाउंट ऑफ स्टूडेंट्स की बात नहीं कर रहा हूँ जो 50 टू 80 में आते हैं हर एक बैच में। मुझे जानना है, मुझे बताना है उन स्टूडेंट्स के बारे में जो लेफ्ट आउट हो जाते हैं, वो भी डिजर्व करते हैं बढ़िया कॉलेज, बट नहीं कर पाते एक गलत डिसीजन की वजह से। ये वीडियो का यही कंक्लूजन है। अगर महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के पास एक बेटर ऑप्शन है that is MHT CET, तो उसके बारे में एक बार सोचना जरूर। 2 साल अगर आपको इन्वेस्ट करना ही है तो MHT CET में करिए, प्रैक्टिस कीजिए, पढ़ाई कीजिए, आपको बहुत बढ़िया कॉलेज अपॉर्चुनिटीज मिलने वाले हैं। महाराष्ट्र में बहुत बढ़िया कॉलेजेस है इंक्लूडिंग गवर्नमेंट कॉलेज, उनमें आपको एडमिशन मिल सकता है और आपका फ्यूचर आप सिक्योर कर सकते हो। तो इस वीडियो को यही रोकना पड़ेगा। मुझे जो कुछ भी कहना था, जो कुछ भी एक्सपीरियंसेस थे मैंने बोल दिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो, हेल्पफुल लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करना, नए हो तो चैनल में सब्सक्राइब करके जाना। हम मिलेंगे न्यू वीडियो में।